हमारे यूपी में सिख समुदाय के लोगों की संख्या साल 2011 के Census के मुताबिक 6,43,500 है। सिख समुदाय के लोग यूपी के लगभग सभी जिलों में मौजूद हैं और इनमें से करीब 1 लाख सिख अकेले यूपी के Lakhimpur Kheri जिले में रह रहे हैं। यूपी में इतने सिखों के आने की कहानी का इतिहास भारत पाकिस्तान बंटवारे और यहाँ की फर्टाइल जमीन से जुड़ा है। ये बात मोटा माटी हम सब जानते हैं, पर शायद हम आप ऐतिहासिक और यूपी के हेरिटेज प्लेस माने जाने वाले गुरुद्वारा यहियागंज के उस इतिहास के बारे में ना जानते हो जिसकी वजह से UP government यहां पर डेवलपमेंट करने का विचार कर रही है। नमस्कार, अनुराग पांडे नाम है हमारा और आज के इस वीडियो में हम यूपी के इसी ऐतिहासिक गुरुद्वारा यहियागंज की चर्चा करेंगे। बताएंगे गुरुद्वारा कहां पर है, इसका Guru Teg Bahadur और गुरु गोविंद सिंह से क्या नाता है और साथ ही अंत में आपको बताएंगे सिख धर्म के 10 प्रमुख धर्म गुरुओं के बारे में। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें और वीडियोस की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। यह है यूपी का अवध क्षेत्र और यह है यूपी का शान अवध यानी कि हम सब का लखनऊ। लखनऊ के चारबाग रेलवे स्टेशन से करीब 3 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद है Yehiyaganj Gurdwara, जिसका निर्माण 17th century में हुआ था। यह गुरुद्वारा इतना प्राचीन और आज यूपी की धरोहर इसलिए है क्योंकि 1670 में नौवें सिख Guru Teg Bahadur सिंह पटना से लौटते समय इस स्थान पर 3 दिन तक रुके थे और बाद में उनके बेटे गुरु गोविंद सिंह भी 1672 में यहां पर 2 महीने के लिए रहे थे। Guru Teg Bahadur सिंह और गुरु गोविंद सिंह लखनऊ के जिस स्थान पर आकर रुके थे, आज उसी जगह पर Yehiyaganj Gurdwara बना हुआ है। यहाँ गुरु गोविंद सिंह द्वारा लिखे गए 2 हुक्मनाम, जिसे उन्होंने हिमाचल प्रदेश के पावंटा साहिब में 1693 और 1701 में लिखा था, वो यहाँ पर मौजूद है। गुरु गोविंद सिंह ने खुश होकर इसे लखनऊ में अपने भक्तों के पास भेजने का निर्देश दिया था, जिसके बाद से ये ऐतिहासिक यहियागंज गुरुद्वारे में रखा गया है। तो यही वजह है कि UP government इस गुरुद्वारे के आसपास डेवलपमेंट का विचार कर रही है। आइए अब आपको बताते हैं सिख धर्म के 10 प्रमुख धर्म गुरुओं के बारे में। सिख धर्म के पहले गुरु हैं गुरु नानक देव। इन्हें सिख धर्म का संस्थापक कहा जाता है और इन्होंने ही गुरु का लंगर की शुरुआत की है और ये बाबर के समकालीन माने जाते हैं। अगर आपको याद हो तो इन्हीं गुरु नानक देव की 550वीं जयंती पर करतारपुर कॉरिडोर की शुरुआत की गई थी। दूसरे धर्मगुरु हैं गुरु अंगद। इन्होंने गुरुमुखी नामक नई लिपि का आविष्कार किया और गुरु का लंगर प्रथा को इन्होंने लोकप्रिय बनाया। तीसरे धर्मगुरु हैं गुरु अमरदास। इन्होंने आनंद कारज विवाह समारोह की शुरुआत की। साथ ही सती और पर्दा व्यवस्था जैसी प्रथाओं को इन्होंने समाप्त किया और ये अकबर के समकालीन माने जाते हैं। सिख धर्म के तीसरे धर्मगुरु हैं गुरु रामदास। इन्होंने 1577 में अकबर द्वारा दी गई जमीन पर अमृतसर की स्थापना की और अमृतसर में स्वर्ण मंदिर बनाने का श्रेय इन्हीं को जाता है। सिख धर्म के पांचवें गुरु हैं गुरु अर्जुन देव। इन्होंने 1604 में आदि ग्रंथ की रचना की, स्वर्ण मंदिर का पूरा निर्माण करवाया और जहांगीर ने राजकुमार खुसरो की मदद करने के आरोप में इनकी हत्या की थी।
सिख धर्म के छठे गुरु हैं गुरु हरगोविंद सिंह। इन्होंने सिख समुदाय को एक सैन्य समुदाय में बदलने का काम किया और इन्होंने ही अकाल तख्त की स्थापना की और अमृत शहर को मजबूत करने के लिए इन्होंने जहांगीर और शाहजहां के खिलाफ युद्ध भी लड़ा। सिख धर्म के सातवें गुरु हैं गुरु हर राय। इन्हें एक शांतप्रिय व्यक्ति माना जाता है। सिख धर्म के आठवें गुरु हैं गुरु हरिकिशन। माना जाता है कि गुरु हरिकिशन सबसे कम आयु में गुरु बने थे और इन्हें 5 साल की ही आयु में गुरु की उपाधि दी गई थी। सिख धर्म के नौवें गुरु हैं Guru Teg Bahadur. इन्होंने आनंदपुर साहिब की स्थापना की। और सिख धर्म के 10वें गुरु हैं गुरु गोविंद सिंह। इन्होंने साल 1699 में खालसा नामक योद्धा समुदाय की स्थापना की। इन्होंने एक नया संस्कार पाहुल को शुरू किया और ऐसा माना जाता है कि मानव के रूप में ये अंतिम सिख गुरु थे और इन्होंने ही गुरु पंथ साहिब को सिखों के गुरु के रूप में नामित किया। आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी इसके बारे में हम इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और यूपी से जुड़ी और तमाम लेटेस्ट खबरों की अपडेट के लिए देखते रहिए हमारे चैनल Baten UP Ki.